हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राघव पटेल। दोस्तों, अगर कोई भी आपके खिलाफ झूठी एफआईआर को लिखवाता है तो सिर्फ आपको ये दो शब्द कहना है और पुलिस आपको छोड़ देगी। एफआईआर यानी फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट। एफआईआर उस वक्त दर्ज कराई जाती है जब आपके साथ कोई आपराधिक घटना हुई हो। एफआईआर पुलिस के रजिस्टर में दर्ज एक लिखित दस्तावेज होता है, डॉक्यूमेंट होता है, जिसे किसी आपराधिक घटना के पीड़ित के द्वारा लिखवाया जाता है। अपने साथ हुई किसी भी आपराधिक घटना की पुलिस में शिकायत करना या फिर एफआईआर लिखवाना किसी भी व्यक्ति का मौलिक अधिकार है। लेकिन कई बार ऐसा देखा जाता है कि कुछ लोग किसी को नुकसान पहुंचाने या फिर परेशान करने के लिए झूठी एफआईआर लिखवा देते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो हम आपको आज झूठी एफआईआर से बचने के तरीके बता देते हैं। अगर कोई आपके खिलाफ झूठी एफआईआर लिखवा दे तो ऐसे में आप हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं। हम बता रहे हैं कि झूठी एफआईआर से बचने का तरीका, जिसके ज़रिए आप किसी भी झूठी एफआईआर से बच सकते हैं। भारतीय दंड संहिता की धारा 482 के तहत किसी भी झूठी एफआईआर से बचने का तरीका बताया गया है। इसके लिए आपको हाई कोर्ट में अपील करनी होती है। कोर्ट में अगर आपकी दलीलें सही हुई तो एफआईआर रद्द हो सकती है। इस धारा का आप इस्तेमाल करके किसी भी झूठी एफआईआर से बचने के लिए कर सकते हैं। इसके लिए आपको वकील के माध्यम से हाई कोर्ट में एक प्रार्थना पत्र भेजना होगा। इसके साथ ही आप ये बात भी बता सकते हैं कि आपके खिलाफ जो एफआईआर लिखवाई गई है वो गलत है। इसके साथ आप अपनी बेगुनाही के सबूत भी दे सकते हैं। इसके साथ ही आप video recording, audio recording, photographs, जो भी डॉक्यूमेंट दस्तावेज हैं आप कोर्ट को भेजें। अमूमन देखा जाता है कि लोगों को चोरी, मारपीट, बलात्कार या किसी भी दूसरे मामले में झूठा फंसाया जाता है। इस तरह के झूठे एफआईआर से बचने के लिए आप हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं। आपको बता दें कि हाई कोर्ट में जब तक केस का फैसला नहीं आ जाता, पुलिस आपके खिलाफ कोई भी कानूनी कार्यवाही नहीं कर सकती, यानी कोई भी लीगल एक्शन नहीं ले सकती। इसके अलावा आपको गिरफ्तार भी नहीं किया जा सकता। इस धारा के तहत कोई भी व्यक्ति जो बेगुनाह है बच सकता है। हाई कोर्ट में याचिका दायर करने के बाद आपको अपनी बेगुनाही के ज़रूरी दस्तावेज भी जमा करने होंगे। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।